Hello students, welcome to Navankur Digi lessons. आज हम इस वीडियो में कक्षा छः विषय विज्ञान के पार्ट दो भोजन के घटक के अभ्यास प्रश्नों को समझेंगे। पहला प्रश्न है, हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्वों के नाम लिखिए। हमारे भोजन में कौन-कौन से ऐसे मुख्य पोषक तत्व होते हैं जो जरूरी होते हैं? उत्तर है, भोजन के मुख्य पोषक तत्व हैं कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट कार्बनिक पदार्थ होते हैं जो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन द्वारा निर्मित होते हैं। प्रोटीन, प्रोटीन अमीनो अम्लों से मिलकर निर्मित संरचना होती है। वसा, विटामिन, खनिज लवण तथा जल, ये सभी हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्व हैं। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित के नाम लिखिए। पहला है, पोषक जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं, यानी हमारे शरीर को ऊर्जा देने वाले पोषक तत्व क्या होते हैं? उत्तर है कार्बोहाइड्रेट तथा वसा। कार्बोहाइड्रेट तथा वसा हमारे शरीर को ऊर्जा देने का कार्य करते हैं। दूसरा है पोषक जो हमारे शरीर की वृद्धि और अनुरक्षण के लिए आवश्यक है। ऐसे पोषक तत्व जो हमारे शरीर की वृद्धि एवं अनुरक्षण रक्षा करने के लिए आवश्यक हैं, वे प्रोटीन एवं खनिज लवण होते हैं। ये हमारे शरीर की वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं। वह विटामिन जो हमारी अच्छी दृष्टि के लिए आवश्यक है, यानी हमारी आँखों के लिए आवश्यक विटामिन, विटामिन क्या है? विटामिन ए हमारी अच्छी दृष्टि के लिए आवश्यक होता है। वह खनिज जो अस्थियों के लिए आवश्यक है, उस खनिज का नाम बताना है जो हमारी हड्डियों के लिए आवश्यक होता है। तो कैल्शियम एवं फास्फोरस हमारी हड्डियों के लिए आवश्यक है। तीसरा प्रश्न है, दो ऐसे खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए जिनमें पोषक प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होते हैं। नीचे कुछ खाद्य पदार्थों के नाम दिए गए हैं, वसा, मंड, आहारी रेशे, प्रोटीन। ये किन खाद्य पदार्थों में उपलब्ध होते हैं, यानी हमें किन खाद्य पदार्थों का सेवन करना पड़ेगा इन पोषक तत्वों को प्राप्त करने के लिए। तो वसा प्राप्त करने के लिए हमें घी एवं मक्खन का सेवन करना पड़ेगा। घी एवं मक्खन में वसा प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है। यदि हमें मंड, जिसे स्टार्च भी कहा जाता है, इस पोषक तत्व को प्राप्त करना है तो हमें आलू एवं चावल का उपयोग करना पड़ेगा। आहारी रेशे को प्राप्त करने के लिए दालें एवं ताज़े फलों का सेवन करना पड़ेगा तथा प्रोटीन पोषक तत्व को प्राप्त करने के लिए दूध एवं अंडा का सेवन अनिवार्य होता है। इनमें से सही कथन को अंकित कीजिए। नीचे कुछ कथन दिए गए हैं, जो कथन सही है उन्हें सत्य एवं जो गलत है उन्हें असत्य के रूप में वर्गीकृत करना है। पहला है, केवल चावल खाने से हम अपने शरीर की पोषण आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं। इसमें यह पूछ रहे हैं कि अकेले जो चावल खाद्य पदार्थ है उसे खाकर हम हमारे शरीर की सारी आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं क्या? यह असत्य है, क्योंकि केवल चावल हमारे शरीर की संपूर्ण आवश्यकता को पूरा नहीं कर सकता। दूसरा है, संतुलित आहार खाकर अभावजन्य रोगों की रोकथाम की जा सकती है। संतुलित आहार जो हमारे शरीर की संपूर्ण पोषक तत्वों की आवश्यकता को पूरा करता है, उसको खाकर हम अभावजन्य जो रोग होते हैं उनकी रोकथाम की जा सकती है। बिल्कुल सत्य है। शरीर के लिए संतुलित आहार में नाना प्रकार के खाद्य पदार्थ होने चाहिए। सत्य है। जो संतुलित आहार होता है उसमें विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ होते हैं जो हमारे शरीर के पोषक तत्वों की पूर्ति करते हैं। फोर्थ है, शरीर को सभी पोषक तत्व उपलब्ध कराने के लिए केवल मांस पर्याप्त है। असत्य है। हमारे शरीर के सभी पोषक तत्व, शरीर को सभी पोषक तत्व उपलब्ध कराने के लिए नाना प्रकार के विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ उपलब्ध होने चाहिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला रिक्त स्थान है विटामिन डी के अभाव से होता है। इसमें यह पूछ रहे हैं कि विटामिन डी के अभाव से कौन सा रोग होता है। तो विटामिन डी के अभाव से रिकेट्स नामक रोग होता है। रिकेट्स नामक रोग में हड्डियां क्षीण एवं लचीली टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं। दूसरा खाली स्थान है की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। विटामिन विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। अब बेरी बेरी नामक रोग में थकान ना लगना, थकान होना, भूख ना लगना, हृदय की धड़कन बन जाना आदि लक्षण बेरी बेरी नामक रोग के होते हैं। तीसरा है विटामिन सी के अभाव से नामक रोग हो जाता है। तो विटामिन सी के अभाव से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। इसके लक्षण मसूड़े फूल जाना तथा उनमें रक्त स्राव होने लगता है। चौथा है हमारे भोजन में किस विटामिन के अभाव से रतौंधी हो जाता है? तो हमारे भोजन में विटामिन ए के अभाव से रतौंधी नामक रोग हो जाता है।